गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स लेट्स टार्ट अबर हिंदी वर्थ आज हम करेंगे बेटा भाशा अभ्यास भाग दो जो भी है इसका इससे हम काम करेंगे शुरू तो हमारा सबसे पहले जो इसका लेसन है आपने वो खुलना है आप यह देखोंगे देख कर उनके नाम लिखिए इसमें जो आपको पिक्चर दिखाई देनी है आपने मात्राओं का अभियास कर दिया है तो आपने मैं आपको बता रही हूँ और इसमें आपने इसको लिखते जाना है सबसे पहले है मतर यह किसकी पिक्चर है मतर साइकिल ओखली भालू समाटर दीपक औरत सूराही और लास्ट में क्या है इसको आख नहीं लिखना तीन लाइने लगाने लिखने इसका मतलब इसको लिखेंगे नयन यान इसको आख बोलते हैं इसके बाद अगले पेज़ पर मूव करेंगे इसमें है यह देखो यह तोत्ता बना हो ना पर इसकी क् तो हमने यहाँ पर लिखना है चोंच, अंगूर, डमरू, जूला, गुडिया, खेलोने, रूपया, बांसूरी, धोलक, पेड़, हाँ जी बटा तो इसको हमने पेड़ नहीं लिखना इसको हमने लिखना है बरगद क्योंकि हमारे पास एक, दो, ती, चार जैर, फोर लाइज से तो हमने इसको लिखना है बरगद, ठीक है बटा? तो यह हमारे थे कि पिक्चर को देखके आपने इसका नाम लिखना है उसके बार आज हमारा है सही वर्ण पर उचित मात्रा लगा कर शब्द लिखिए यह मात्राओं का अभियास मैंने आपको लास्स टाइम भी करवाया है लास्स विक अपने पूरा यह डिसकस किया था तो इस पर सही वर्ण पर जो मात्रा लगेगी वो आपने लिखनी है यह आपकी खुद की प्रैक्टिस है मैं इसके उपर बोड के उपर कुछ भी नहीं लिखनी हूँ क्योंकि यह मैं आपको करवा चुकी है तो आप यहाँ पर इसको लिख सकती है समझदार, शरारत, कीवाड, साइकिल, कैद खाना, मोरनी, शंक, जुकाएं, खिडकी, हरियाली, कुरसी, साबुन, शैतान, औजार, बैंजो इसमें से बिंदी आएगी, बातुनी, तुफान, कूड़ेदान, करेला, खरगोश, मौसम, गौन तो यह थी वर्ण के उपर मातरा लगानी जो हुमने पहले दिसका अभियास किया है उसके बादे शब्द का सही रूप चुनकर उस पर गेरे लगाईए जो भी आपको लगता है कि यह वर्ण शब्द ठीक है तो आपने उसके उपर सरकल लगाना है जैसे अनमोल, अनमोल इन दोनों में से जो भी आपका ठीक है जैसे हमारा यह अनमोल ठीक है तो हमने इसके उपर एक गोल घेरा बना देना है अनमोल पाक या पारक तो हमारा ये वाला शब्द ठीक है तो हमने इसके उपर सरकल लगाना है उसके बाद कुर्पया किर्पया अब पहले आधा पव या आधा पव यूज होता था पर आजकल पूरा होता है तो आपने इसको करना है कुर्पया प्यार पयार ये शब्द ठीक ह हमने पहले वाले पर सरकल लगाना है खुश्बू, खुश्बू यह हमारा साही शब्द है छोटा उनी आएगा, बाद में बड़ा उनी आएगा इसको सरकल लगाना है कपड़ा, कपड़ा तो हमारा कपड़ा शब्द होता है तो हमने कपड़े पर सरकल लगाना है मंदिर, मंदीर उपर चंदरबिंदु नहीं आएगी बिंदी आएगी तो हमने आगे वाले को सरकल लगाना है बांसुरी, बांसुरी इसमें बिंदी है इसमें चंदरबिंदु है जंद्रविंदु का शब्द है बादसुरी तो हम यहाँ पर इसको सर्कल लगाएंगे तो आज हमारा भाषा भ्यास का पेई नमबर एक दो और तीन हमारे यह तीन उंपेजिस हैं जो हमने कम्प्लीट करने हैं आज के लिए इतना ही ओके बेटा थैंक्यू